मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। अभी की बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम होगा कि इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है वह पूर्णतः सही और सटीक होती है। उसी क्रम में आज की दस बड़ी खबरों के बारे में बात करेंगे। केवीएस से आने वाली वैकेंसी के संबंध में, जैसे TGT PGT PRT के सात हज़ार से अधिक पदों के बारे में पूरी जानकारी वीडियो में आपको मिलेगी। कब तक वैकेंसी आ सकती है एक अनुमानित जानकारी दूंगा, लेकिन पदों का रिकॉर्ड साक्ष्य के रूप में दिखाऊंगा। कश्मीर में पलायन शुरू हो गया है। कश्मीर में पलायन का कारण क्या है, साथ साथ इस चैनल के माध्यम से आपको TGT PGT भर्ती के संबंध में जानकारी दी गई थी। आपको बताया गया था कि TGT PGT भर्ती जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में आएगी। इस चैनल ने सबसे पहले आपको जानकारी दी थी। कई चैनलों के माध्यम से जून का जिक्र किया गया था। क्यों मेरे द्वारा बताया गया था, किस माध्यम से जानकारी मिली थी, इसका कारण भी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। विभिन्न समाचार पत्रों की खबर भी आपको इस चैनल के माध्यम से दिखाने वाला हूँ, जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। रीट परीक्षा को लेकर कलेक्टर का आदेश जारी हुआ है। कलेक्टर ने रीट परीक्षा को लेकर क्या कहा है, इस पर बात करेंगे। साठ जिलों में दौड़ेगी रोजगार की रेल, किस प्रकार की रेल है, किसे रोजगार मिलने वाला है, कहाँ कहाँ रोजगार मेला लगने वाला है, इस पर बात करेंगे। UPSSSC से जल्द जारी होगा दो नोटिस, इस पर बात करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। सबसे पहले मैं बात करूंगा कश्मीरी पंडितों को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा, एक मूवी आई थी Kashmir फाइल्स, उसको लेकर काफ़ी हंगामा किया गया। सत्ताधारी पार्टी ने भी प्रचार खूब किया, लेकिन उसका कितना असर हुआ, आज के कई विभिन्न समाचार पत्रों में, न्यूज़ वेबसाइट पर, साथ साथ कई मीडिया के माध्यम से बताया जा रहा है कश्मीरी पंडितों ने किया पलायन का ऐलान, टारगेट किलिंग की घटनाओं के बाद बड़ा फैसला, कल से शुरू करेंगे पलायन, विरोध प्रदर्शन भी बंद करने का भी ऐलान। तो आखिरकार मोदी सरकार इनके लिए क्या करे, केवल फिल्म बनवाएगी? फिल्म बना के प्रचार प्रसार होगा? सच्चाई आपके सामने है। समाचार पत्र में भी खबर है, देखिए बहुत ही दुखदाई घटना है। इस पर कैसे नियंत्रण लगेगा, सरकार इसके बारे में क्या सोच रही है, सरकार कितना कर रही है? या फिल्म बजट लगाकर फिल्म बनाएंगे, उससे कमाएंगे चार सौ करोड़ पाँच सौ करोड़, उसमें से कितना हिस्सा कश्मीरी पंडितों को दिया गया है? मोदी सरकार के आठ साल के कार्यकाल में क्या स्थिति कश्मीरी पंडितों की है? जो पलायन किए थे, कितने लोग आकर कश्मीर में शिफ्ट हुए, इस पर क्या सरकार जवाब देगी, नहीं देगी? दुस्साहस कश्मीर में आतंकियों ने की बैंक मैनेजर व मजदूर की हत्या। आप लोगों को मालूम होगा, सीसीटीवी कैमरे में पूरा फुटेज आपको दिखाई दे रहा होगा किस तरह के हालात कश्मीर में आपको दिखाई दे रहे हैं। तीन सौ सत्तर धारा हटा दिया गया, इससे कितना लाभ हुआ, क्या हुआ, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकता, जो कुछ है आप अपनी आंखों से देख रहे हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। जो फिल्म में दिखाया जाए वह सत्य हो या सुनिश्चित कोई नहीं कर सकता है, और जो हो रहा है वह क्यों हो रहा है इसके बारे में कोई बोल भी नहीं सकता और बोलने की हिम्मत होनी चाहिए। जैसा कि आपको मालूम होगा kashmiri pandit कितने दुखी होंगे जब पलायन करेंगे, अपने घर को छोड़कर जाएंगे जहां पर वो रहते थे, तो वहाँ की स्थिति क्या होगी, उन लोगों की स्थिति का क्या होगी, कैसे अपना जीवन यापन करेंगे, सरकार को इसके बारे में सोचना चाहिए। अगली अपडेट है एलपीजी गैस सिलेंडर को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा कि मोदी सरकार ने दो सौ रुपये सब्सिडी का ऐलान किया था। सरकार ने स्पष्ट कर दिया है आज। सरकार ने कहा कि एलपीजी पर सब्सिडी का लाभ सिर्फ उज्ज्वला के लाभार्थियों को मिलेगा। और तेल सचिव ने कहा कि अन्य ग्राहकों को बाजार मूल्य पर करना होगा एलपीजी का भुगतान। कोरोना महामारी के शुरुआती दिनों से एलपीजी यूजर के लिए कोई सब्सिडी नहीं थी। तो जो सब्सिडी पाने का ऐलान किया गया है, देने का ऐलान किया गया है मोदी सरकार के द्वारा दो सौ दो सौ रुपये का, वह केवल उज्ज्वला के लिए है। तो उज्ज्वला वाले कितना गैस भराते हैं वह सभी को मालूम है, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। अगली अपडेट है दौड़ेगी साठ जिलों में रोजगार की रेल। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, साफ साफ यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की तस्वीर दिखाई दे रही है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कहाँ पर तस्वीर है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर तस्वीर आपको दिखाई दे रही है। पीएम का कार्यक्रम है। आपको बता दें कि ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में लखनऊ के अलावा छोटे शहरों में भी निवेश परियोजनाओं को आधारशिला रखी जाएगी। फिलहाल कब रोजगार मिलेगा, कितने वर्ष बाद मिलेगा, इस पर कुछ स्पष्ट नहीं कहा गया है। हाँ, कंपनियां आएंगी, निवेश होगा, उसके बाद रोजगार के अवसर पैदा होंगे, लेकिन ये अवसर कितने साल से पैदा किए जा रहे हैं, कितने अवसर मिले हैं, कितने को रोजगार मिला है, कमेंट करके बताना, क्योंकि आप लोग हमसे जुड़े हुए हो तो आप लोग नहीं बताएंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में, यानी कि मोदी सरकार के आठ साल के कार्यकाल में और योगी सरकार के छः साल के कार्यकाल में किसको कितना रोजगार सरकार के द्वारा उपलब्ध कराया गया है। खुद मैं टंकी खोल लूँ, खुद दुकान खोल लूँ, वह अलग बात है। सरकार ने खुद कितना रोजगार पैदा किया है, कितना रोजगार दिलवाया है, इस पर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। अगली खबर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर है। मोदी आज अस्सी हज़ार करोड़ के निवेश की नींव रखेंगे, आज के समाचार पत्र में बताया गया है। बताया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ में शुक्रवार को अस्सी हज़ार करोड़ रुपए से अधिक निवेश वाली योजनाओं की आधारशिला रखेंगे। देश भर के दिग्गज उद्योगपतियों की मौजूदगी में मुख्य अतिथि प्रधानमंत्री बताएंगे कैसे यूपी तरक्की की राह पर तेजी से आगे बढ़ रहा है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में यह राज्य एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का सामर्थ्य रखता है। तो सामर्थ्य कितना रखता है और कितनी प्रगति छः साल के कार्यकाल में उत्तर प्रदेश ने किया है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आठ साल के कार्यकाल में, यानी कि मोदी जी का आठ साल कार्यकाल और योगी जी के छः साल के कार्यकाल में उत्तर प्रदेश कितना बदला है, कमेंट बॉक्स में बताएं। आपकी राय हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है।
अगली अपडेट है रीट परीक्षा को लेकर। तेईस व चौबीस जुलाई को प्रस्तावित है रीट की परीक्षा। समय रहते ही रीट परीक्षा की तैयारी पूरी हो, ऐसा डीएम साहब ने निर्देश दिया, यानी कि कलेक्टर ने निर्देश दिया है। Rajasthan अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 के आयोजन की तैयारियों के संबंध में कलेक्टर भगवती प्रसाद कलाल की अध्यक्षता में गुरुवार को बैठक हुई। कलेक्टर ने कहा कि 23 और 24 जुलाई को होने वाली परीक्षा से जुड़ी सभी तैयारियां समय पर कर ली जाएं। प्रत्येक अधिकारी कर्मचारी पूर्ण गंभीरता से कार्य करें जिससे परीक्षा का आयोजन पारदर्शिता से हो सके। किसी भी स्तर पर लापरवाही आसानी असहनीय होगी तथा इसके लिए संबंधित के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी, यानी कि जो लापरवाही बरतेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। 25 जुलाई को भी परीक्षा संभावित है। परीक्षा के लिए 28 परीक्षा केंद्रों का निर्धारण किया गया है। तो 28 जो परीक्षा केंद्र हैं उस पर व्यवस्था चुस्त दुरुस्त करने की बात कही गई है। अलग अलग जिलों के अलग अलग डीएम अपनी तरह से काम करें, अपनी तरीके से काम करें। उनका कार्य कितना प्रभावित करेगा, किस तरह से पारदर्शी परीक्षा हो सकती है, या तो वक्त बताएगा। फिलहाल अभी तो कलेक्टर साहब ने निर्देश दिया है। अगली अपडेट है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की। आपको मालूम होगा कि इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था कि TGT PGT भर्ती के संबंध में मुझे जानकारी मिली है कि जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में भर्ती का विज्ञापन आएगा। जून में आने की संभावनाएं कम है। क्यों कम है? आज के समाचार पत्र में बताया गया कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को इसी माह मिल सकते हैं सदस्य। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में कोई सदस्य न होने से एडेड माध्यमिक विद्यालयों के लिए शिक्षकों के चयन की प्रक्रिया ठप है, जबकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जोर रिक्त पदों को तेजी से भरने का है। आठ अप्रैल को चयन बोर्ड के पांच सदस्यों का कार्यकाल एक साथ खत्म हो जाने से चयन बोर्ड सदस्य विहीन हो गया है। ऐसे में शासन ने सदस्य पद के लिए चौदह मई तक आवेदन मांगे। चयन के लिए आवेदन पत्रों की स्क्रीनिंग की जा रही है। शिक्षकों के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए मुख्यमंत्री की तेजी से तेजी को देखते हुए उम्मीद की जा रही है कि इसी माह चयन बोर्ड के सदस्य मिल जाएंगे और जैसे ही सदस्य मिलेंगे भर्ती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा। बताया गया है कि सैंतालीस सौ पदों का सत्यापन फिर से कराने के बाद चयन बोर्ड पदों के सापेक्ष विज्ञापन जारी करेगा। तीस मई तक कराए गए सत्यापन। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ पद और घट गए हैं। इस तरह से पदाचार्य के लिए अधियाचित पद भी कम हुए हैं। तो यानी कि पदों की संख्या घट गई है बढ़ने के सिवाय, यानी कि बढ़ने की जो उम्मीद लोग लगा रहे थे, हमें भी उम्मीद थी, वह बढ़ी नहीं बल्कि घट गई है। लेकिन विज्ञापन जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में ही आने की संभावना है, जो कि मेरे द्वारा बहुत पहले ही आपको जानकारी दी गई थी। यानी कि आज मेरी खबर पर मोहर लगती हुई नज़र आ रही है। आपको मालूम होगा कि मेरे द्वारा बताया गया था। किसे किसे मालूम है, किस किस ने मेरी वीडियो देखी है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगली अपडेट है केवीएस की भर्ती को लेकर। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, खबर है पच्चीस पाँच दो हज़ार बाईस यानी कि पच्चीस मई दो हज़ार बाईस की खबर है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ केंद्रीय विद्यालय संगठन स्थापना टू अनुभाग, और यहाँ पर देखिए पदों की संख्या के बारे में जानकारी दी गई है कि फर्स्ट पे है पीजीटी, कुल पद वैकेंट जो हैं एक हज़ार नौ सौ बयालीस। सेकंड पर लिखा हुआ है टीजीटी, वैकेंट पद तीन हज़ार आठ सौ पचास। थर्ड पे लिखा हुआ पीआरटी चार हज़ार तीन सौ बाईस वैकेंट पद हैं, यानी कि पोस्ट हैं। यहाँ पर देखिए वैकेंट लिखा हुआ है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो आप इसे ऐड कर सकते हैं एक हज़ार नौ सौ बयालीस, तीन हज़ार आठ सौ पचास, चार हज़ार तीन सौ बाईस, यानी कि टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी को मिलाकर इतने पद खाली हैं। अब इतने पदों पर भर्ती का विज्ञापन कब आएगा? देखिए अभी कोई आदेश जारी नहीं किया गया है विज्ञापन को लेकर, लेकिन उम्मीद है कि पद रिक्त है तो भर्ती होगी। अब भर्ती कब तक होगी, जैसे ही मुझे जानकारी मिलेगी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी दूंगा। वैसे अभी आपको अगस्त से लेकर अक्टूबर तक का वेट करना पड़ सकता है। अब इस पर काम शुरू होगा। वैसे पद बहुत सारे खाली हैं, आप ऐड वैसे कर सकते हैं। चार हज़ार से अधिक तो केवल चार नहीं, पाँच हज़ार से अधिक केवल पीजीटी और टीजीटी के पद खाली हैं और तिरालीस सौ से अधिक जो है पीआरटी के पद खाली हैं। यहाँ पर पूरा डाटा मेरे द्वारा आपको दे दिया गया है। तो भर्ती आएगी, निश्चिंत रहिए, इस साल आने की उम्मीद प्रबल है। वैसे कोई अपडेट आगे मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी। अगली खबर है, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर मैं आपको बताने जा रहा हूँ यूपी ट्रिपल एस सी की। देखिए यूपी ट्रिपल एस सी से जल्द जारी होगा दो नोटिस। दो नोटिस क्या है परिणाम को लेकर। देखिए जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार सोलह का परिणाम जारी होगा। साथ साथ उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा पदों को भरने का निर्देश दिया गया है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने तीन भर्तियों का प्रस्ताव शासन को भेजा है। एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, बाल विकास पुष्टाहार इत्यादि पद शामिल हैं। तो अब पदों पर मुहर लगेगी या नहीं लगेगी इस महीने कंफर्म होगा। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर मुहर लग गई तो एक भर्ती का विज्ञापन आपको दो हज़ार इक्कीस पीईटी के अंतर्गत इसी महीने देखने को मिल सकता है। तो जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार सोलह का और कंप्यूटर ऑपरेटर का परिणाम आपको देखने को मिलेगा। आप परेशान मत हों, जो भी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ ऑथेंटिक है। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।